मिलेंगे वहाँ पे हमको has to और have to का यूज़ करना है सिंगुलर सब्जेक्ट रहेगा तो has to का यूज़ करेंगे सिंगुलर सब्जेक्ट में क्या आता है he, see it और name उसके साथ has to का प्योग करना है अगर सब्जेक्ट plural है प्रूरल सब्जेक्ट के साथ has to का यूज़ करेंगे, प्रूरल में क्या क्या आता है, I, B, U और दे, इनके साथ has to का यूज़ करेंगे, रूल देख लेते हैं, प्रूल का रूल के आई, सबसे पहले, सब्जेक्ट, फिर has to, have to, फिर बड़ों का first form object, अगर बड़ों, निगे has not to, have not to, फिर बड़ों का first form object, अगर बड़ों, इंट्रोगेट्व में, जब वापके क्या सब्सक्तू होता है, तो सबसे पहले has बहुत है, सबसे पहले has है, इसके बाद subject, subject के बाद तू लगाना है, फिर बड़ों का first form, object, अगर बड़ों, जब question word से start होगा, बीच में आ किना है, to, पिर बड़ों की first form, object, other word, okay, example एकि मुझे पैदर इस्कूल जाना पड़ता है, लास्ट में का आगया, पड़ता है, पड़ती है, पड़ते है, यह इसकी पैचान है, पड़ता है, पड़ती है, पड़ते है, पड़ते है, तो लास्ट में आ गया, अब इसको translate करत मुझे का क्या होता है, I, I, I के साफ क्या लगाएंगे, है, प्लूरल होता है, तो I have to, फिर बड़ती है, फिर फास्ट फम, go, I have to go to school, पैदर का हो जाता है, on foot, I have to go to school on foot, दूसरा example, उसे खाना बनाना पड़ता है, उसे का क्या होता है, ली, तो ही के साफ, हैस्ट का हैंगे, he has to, खाना बनाने का, फू, तो he has to, फू, फूद, इसरा example, उसे काम नहीं करना पड़ता है, यह निगेटिव वाला हो गया, उसे काम नहीं करना पड़ता है, he has not to, जब not लगाएंगे, तो has के परन्त बाद लगाएंगे, हैस और फू के पीछे में not आजाएगा, he he has not to, what, वर्च मतलब क्या हो ज़ता है। काम बनाना, next, क्या आपको खाना बनाना पड़ता है, क्या आपको खाना बनाना पड़ता है, क्या से असे start हो गया इससे, Has है पहले हो जाएगा, subject क्या है, हां आप, आपक क्या होता है, you, you के साथ, have लगाएंगे, so have you to copy क्या आपको खाना बनाना पड़ता है आदिया सब्सक्राइब करें जिए आपको खाना पड़ता है